नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel jitu Rashoi में। तो आज का वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये टेकनस है, इसे टेकनस बोलते हैं मशरूम को देहाती भाषा में। ये Jagli मशरूम है। तो इसे आज मैं काटूंगी नहीं, इसे बस बिना कटे हुए आज बनाऊंगी। तो चलिए देखते हैं कैसे बिना कटे हुए बनता है। तो देखिए ये आसानी से ऊपर का जो छत्ता है ना वो आसानी से निकल जाता है, टूट जाता है। तो इसमें चाकू या नाइफ़ या फिर बैठी लगाने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। और डंटी भी है जो इसका वो भी टूट जाता है। तो देखिए यहाँ पे कट करके हो गया है रेडी बिना नाइफ़ से। तो देखिए कितने अच्छे से ये कट गया है ना, टूट गया है। तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से एकदम तैयार हो गया है। तो अब यहाँ पे प्याज को कट कर लेना है। मीडियम साइज़ का ये तीन प्याज है कटा हुआ, लंबे लंबे पीसेस में। यहाँ पे कढ़ाई लेना है, ये गर्म हो चुका है तो कुकिंग ऑयल डालना है। अब ये भी गर्म हो चुका है तो जो मशरूम है उसको फ्राई कर लेना है। और इस तरीके से अगर यदि फ्राई करके बनाते हैं ना तो बहुत ही यमी बनता है। आप ज़रूर इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। और इसे कवर कर देना है एक से दो मिनट तक। तो जब तक फ्राई हो रहा है तब तक मसाला तैयार कर लेते हैं। ग्राइंडर जार लेना है, लहसुन की कलियां डालना है, हरी मिर्च, काली मिर्च और जीरा साबुत, धनिया साबुत और थोड़ी सी पानी डाल करके और कर लेना है ग्राइंड। तो देखिए यहाँ पे फ्राई हो गया है ये और कितने सॉफ्ट हो गया है ना। तो इसे निकाल लेना है दूसरे बर्तन में। अब इसी में कुकिंग ऑयल डालना है। ऑयल गर्म हो चुका है तो हाफ टी स्पून जीरा डालना है, तेज़पत्ता और हरी मिर्च एक कट करके और प्याज। अब इसे लाइटली ब्राउन होने तक भून लेना है। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, पूरा ब्राउन होने तक, बस लाइटली ब्राउन होने तक भुनना है। तो देखिए यहाँ पे प्याज हो गया है। अब इसमें डालना है टमाटर और ध्यान रखना है कि जब भी आप ये टेकनस का सब्ज़ी बना रहे हैं ना तो इसमें टमाटर कम देना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। तो टमाटर डाल करके थोड़ी सी एक मिनट तक कवर करना है। तो देखिए सॉफ्ट हो चुका है ना टमाटर, और स्वाद अनुसार नमक डालना है और इसे चला लेना है, मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे डालना है ग्राइंड किया हुआ मसाला, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी ग्राइंडर जार धो करके पानी डालना है और इसे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना है मसाले को। तो देखिए बीच बीच में चलाते जाना है, तीन से चार मिनट तक लगातार नहीं भूनते रहना है, कवर नहीं करना है। तो दोबारा कवर कर दिए। देखिए कितने अच्छे से सुनहरा सा एकदम भून करके हो गया है रेडी ना मसाले। तो अब इसमें डालना है जो फ्राई किया हुआ मशरूम था टेकनस, वो डालना है और इसे चला लेना है। इसे भी एक मिनट तक भून लेना है मसाले के साथ और इसे कवर करना है एक से दो मिनट तक। तो देखिए यहाँ पे भून करके हो गया है रेडी। अब इसमें डालना है हाफ टी स्पून गरम मसाला और अब यहाँ अपने अकॉर्डिंग पानी डालना है। तो मैं थोड़ी सी ग्रेवी रखूँगी इसका, क्योंकि चावल के साथ खाना है मुझे, तो या फिर रोटी के भी साथ थोड़ी सी ग्रेवी रहता है तभी अच्छा लगता है खाने में। तो इसे कवर करना है दो मिनट तक। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से सब्जी हो गया है ना बन करके रेडी। तो फ्लेम को करना है ऑफ और इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पे यमी यमी सब्जी बन करके हो गया है रेडी। तो इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ता ऊपर से देना है और इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप मशरूम का सब्ज़ी किस तरीके से बनाते हैं। और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर।